अपने आज पास के ताजा तरीन खबरे सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए डेली नीउन ज्ञारखन और घंटे के बेल आइकन दबाना ना भूँँए नमस्कार टेरी डे ज्ञारखन में स्वागत है आपका मैं हो इंप्याज अंसारी प्रस्तुत है समाचार मेदनी नगर पलामू से हमारे संबादाता कुंदन कोमार की रिपोर्ट रानी ताल नहर कारज में हो रही ठेकेदार द्वारा मनमानी आजराकी हमीनपूर वेरहवा डुंगरी रानी ताल के अस्थानिय जंता की सिकायत पर रानी ताल नहर का निरक्षन करने पहुंचे सांसत प्रतिनीदी भोला पांडे मंदन अध्यक्ष ससी भुसन पांडे महामंतरी रुपेश कुमार किसान मोर्चा प्रकंड अध्यक्ष मनोजदास बिनोध बैठा युवा मोर्चा अध्यक्ष उप मुकिया सुजित कुमार पासवान मौके पर उपस्त भोला पांडे ने कहा कि बराबर रानीताल नहर की शिकायत प्राप्त हो रही थी आज जब निरक्षन किया तो निरक्षन के कर में ठेकेदार के द्वारा घोर आनीमिता बरती जा रही है जिस जगह पर मोरम और बालू भर कर कंक्रीट को करना है वहीं सिर् एक तरफ से नहर बनाने का कार्ज हो रहा है और दूसरी तरफ से खुद तूटता जा रहा है सुरुवात में ही नहर का यहालत है तो आगे चल कर क्या होगा इस प्रकार की धांदली कतई बरदास नहीं की जाएगी यहां जनता का पैसा है गुनवत्ता के साथ समझोता नहीं किया जाएगा मौके पर मोबाइल द्वारा विभागिये इंजिनियर मंजीत कुमार को जम कर क्लास लगाई उन्होंने कहा कि सरकार का गाइडलाइन है कि साइड इंजिनियर को उपस्तित होकर अपनी निगरानी में कार्ज करना है पर ऐसा लगता है कि कंटेक्टर एमंग व विकास कार्ज में लापरवाही एमंग को ताही बरदास्त नहीं की जाएगी मौके पर उपस्तित अन्थोनी असोक बैठा उमेस बैठा विकास पाल सुनील पाल विजय बैठा इत्यादी लोग सामिल थे जो साइड चल रहा है जो चाहेगा वही सही पानी आया तो बह गया पानी आया तो पूरा बर्सात अब यहां बह गया पानी आगा टूट फुट गया हूँ गलत चीज़ पहले बोली की बात को समझ लीजिए आप जो धाले रहे हैं तो आप